जय हिंद defence aspirants, welcome to Target Defence Academy. बच्चों, आज के इस वीडियो में मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं और बहुत ही कॉमन सी प्रॉब्लम है जो ज़्यादातर बच्चे फेस करते हैं अपनी लाइफ में इस एज पे। टेंथ ट्वेल्थ में जब पढ़ाई कर रहे होते हैं तो अक्सर बच्चे इस प्रॉब्लम को फेस करते हैं और ये प्रॉब्लम है overthinking. Overthinking, anxiety, right, पढ़ाई को लेकर टेंशन, बहुत सारे बच्चों के अंदर ये प्रॉब्लम मैंने देखी है। अक्सर मैं जब भी हॉस्टल विजिट करता हूँ तो कहीं ना कहीं कुछ बच्चे ऐसा मिल ही जाते हैं जो ओवर थिंकिंग करते हैं पढ़ाई को लेकर, ठीक है। उसके अलावा उनके मन में टेंशन होती है पढ़ाई को लेके कि किस तरीके से अच्छे मार्क्स लाए जाएं। बहुत से बच्चे बच्चों के अंदर एक प्रॉब्लम होती है कॉमन सी कि वो पढ़ाई तो बहुत कर रहे हैं लेकिन उनके मार्क्स अच्छे नहीं आ रहे हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को लेके काफ़ी बच्चे बहुत टेंशन में आ जाते हैं और कई बार फिजिकली भी आ, उसका असर दिखाई पड़ता है। It means वो मेडिकली उनके अंदर प्रॉब्लम्स जनरेट होना स्टार्ट हो जाती हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं डिटेल में बताने वाला हूं आपको कि ओवर थिंकिंग कब करनी है। और पहली चीज़ तो ये है, ओवर थिंकिंग आपको कभी करनी ही नहीं चाहिए, राइट। अगर अपनी लाइफ में आप अपनी लाइफ है और उसको आप स्पेंड कर रहे हैं और आप देख रहे हैं कि daily to to daily life में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, हमारी लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं और आपकी जो प्रॉब्लम है वो बहुत ही छोटी सी प्रॉब्लम है। जब आप अपनी लाइफ की स्टेजेस क्रॉस करेंगे वन बाय वन, तब आपको पता चलेगा कि जो आने वाली आपकी लाइफ की स्टेजेस हैं वो और भी ज़्यादा टफ होने वाली हैं। तो यकीन मानिए कि ये जो लाइफ का फेज है जिसमें आप टेंथ क्लास या ट्वेल्थ क्लास में हैं, ठीक है, टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ में जितने भी बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, ये जो आपका फेज़ है बहुत ही ईजी फेज़ है, डोंट वरी। और इसमें आप बहुत ही आसानी से अपने जो अच्छे मार्क्स हैं वो स्कोर कर सकते हैं। इसलिए इस चीज़ को लेकर बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। ज़्यादा देर तक पढ़ने से अच्छे मार्क्स नहीं आते हैं, ज़्यादा देर तक पढ़ने से आप NDA क्वालिफाई नहीं कर सकते हैं। ज़्यादा टाइम तक अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं, लेट नाइट तक पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है, और पढ़ाई के नाम पे केवल टाइम पास कर रहे हैं, अक्सर ऐसा होता है। जब भी मैं देखता हूँ कि ज़्यादातर बच्चे लेट नाइट तक जागते हैं और उसमें होता क्या है कि वो जागते ज़रूर हैं बट पढ़ाई नहीं करते हैं। तो कम टाइम के लिए पढ़िए लेकिन बहुत अच्छे से पढ़ाई करिए। अपना जो पढ़ाई करने का तरीका है उसको बदलिए। आपका जो रूटीन है, डेली रूटीन है, चाहे वो कैंपस में हो या बाहर से बच्चे आते हैं या आप कहीं भी हैं देश में, आप अपने रूटीन को बनाइए, ठीक है। जब तक आप अपना रूटीन नहीं बनाएंगे तब तक आपकी जो माइंड में जो ओवर थिंकिंग का जो भूत है ना वो बना रहेगा। ओवर थिंकिंग होती कहाँ से है?
सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है जब आप पढ़ाई करते हैं और आपके मार्क्स अच्छे नहीं आते हैं, तब आप क्या सोचते हैं कि मैं पढ़ाई तो बहुत कर रहा हूँ लेकिन मेरे मार्क्स अच्छे क्यों नहीं आ रहे। बेटा देखिए, जब भी आप टेंथ से इलेवेंथ में जाते हैं, ड्रास्टिक चेंज होता है सिलेबस में, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं कि एकदम से आपके मार्क्स अच्छे आने लगें, बट आपको फोकस क्या करना है, अपनी पढ़ाई पे फोकस करना है कॉन्टिन्यूसली। जो भी चीज़ें आपको पढ़ाई जा रही हैं, चाहे वो क्लासरूम में हो, चाहे वो आप ऑनलाइन पढ़ रहे हो या आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो, राइट। तो उसको आपको पकड़ के चलना है, उसको छोड़ना नहीं है। अगर आपने एक दिन की क्लास मिस कर दी या दो दिन की क्लास आपने मिस कर दी तो बेटा कोर्स जो सिलेबस होता है वो बहुत आगे निकल जाएगा, राइट। तो उसको फिर पकड़ना थोड़ा सा टफ हो जाएगा। और जब आप नेक्स्ट क्लास करेंगे दो क्लास छोड़ने के बाद, तो आपको नेक्स्ट क्लास समझ में नहीं आएगी और इस तरीके से आप पीछे चले जाएंगे। और जब धीमे धीमे आप उसको रिकवर करने की कोशिश करेंगे तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, आपकी ओवर थिंकिंग भी बढ़ सकती है। तो बेटा सबसे पहली चीज़ तो यह है कि अभी से एकदम से टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, अपना जो भी रूटीन है उसको प्रॉपर नॉर्मल फॉलो करते रहिए, राइट। अभी एग्ज़ाम बहुत दूर है, बट स्टेप बाय स्टेप अगर चीज़ों को अगर आप कवर करते रहेंगे। TDA Campus में स्टार्टिंग में ही टेस्ट क्यों स्टार्ट कर दिए जाते हैं, उसके पीछे एक रीज़न है। जब भी आपका टॉपिक वाइज टेस्ट होता है, ठीक है, टॉपिक वाइज टेस्ट यहाँ से होते हैं, जो आपको पढ़ा दिया जाता है उससे टेस्ट होता है, ठीक है। धीमे धीमे करके क्या होता है कि यही आपके जो सिलेबस है वो बढ़ जाता है और एक टाइम आएगा आपको पता भी नहीं लगेगा और पूरा का पूरा सिलेबस आपका एग्जाम में आने लगेगा और आपको जो एग्जाम की टेंशन होती है वो आपके अंदर बिल्कुल भी नहीं होगी, ठीक है। तो ओवर थिंकिंग करने वाले बच्चों, देखिए ओवर थिंकिंग में होता क्या है, आप सबसे ज़्यादा टाइम का वेस्टेज करते हैं, ठीक है। ओवर थिंकिंग उन बच्चों के अंदर सबसे ज़्यादा होती है जो बच्चे करने में विश्वास नहीं रखते हैं, जो केवल सोचते रहते हैं कि मुझे ये करना है, मुझे ये करना है, मुझे ये करना है, बट वो करते कुछ नहीं है। तो क्या होता है कि उस उसका जो प्रेशर है, जो आप काम जो आपको करना चाहिए उस टाइम आप सोच रहे हो, ठीक है, बेवजह सोच रहे हो, ठीक है, उसका यूटिलाइजेशन कहीं पे करना चाहिए वो आप नहीं करते हैं। तो जिसकी वजह से क्या होता है कि जो आपने टाइम वेस्ट किया ओवर थिंकिंग करके, वही टाइम आगे आपको और परेशान करेगा, क्योंकि वो टाइम आपका वेस्ट हो चुका है, उसको आप कैसे रिकवर करेंगे, राइट। तो ओवर थिंकिंग नहीं करना है बेटा, जितना भी पढ़ाया जा रहा है बहुत ही अच्छे से पढ़िए, नॉर्मल रह के पढ़िए, किसी भी तरीके की। देखिए आप अगर फाउंडेशन के बच्चे हैं या ट्वेल्थ पास करके आए हैं यहाँ पे, तो बेटा बहुत टाइम होता है, दो साल बहुत होते हैं किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए, चाहे वो कोई सा बड़ा सा बड़ा एग्ज़ाम हो, आप दो साल के अंदर किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं अगर आप प्रॉपर रूटीन से उसको फॉलो करते रहेंगे। और अगर आप कहीं इधर भागेंगे, कहीं इधर भागेंगे, कहीं सोचेंगे, कहीं कुछ, बेटा ज़्यादातर क्या होता है आपके पास टाइम बहुत है बट आप टाइम का सही से यूटिलाइजेशन नहीं करते हैं, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि आपका जो टाइम है वो वेस्ट ज़्यादा होता है। जैसे ही आपका टाइम वेस्ट होता है वैसे ही आपके माइंड के अंदर जो है वो खलबली मचना स्टार्ट हो जाता है और उसी की वजह से ओवर थिंकिंग स्टार्ट हो जाती है। तो आप कोशिश करिए कभी भी अपना टाइम वेस्ट मत करिए किसी भी चीज़ को लेकर, ठीक है। अपना टाइम वेस्ट मत करिए, यूटिलाइज़ करिए अपने टाइम को सही डायरेक्शन में पढ़ाई करिए, चाहे आप ऑनलाइन पढ़ें या ऑफलाइन पढ़ें, राइट। आपको बिल्कुल सही डायरेक्शन में पढ़ाई करनी है। जो एक शेड्यूल दिया गया है मॉर्निंग से लेके इवनिंग तक का शेड्यूल, वो आपको प्रॉपर फॉलो करना है। और ये जो शेड्यूल है हमारा, ये अकेडमी के बच्चे कैंपस में जो रहते हैं वो भी फॉलो करेंगे और जो बाहर के बच्चे हैं वो भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है, अपना प्रॉपर स्टडी पे फोकस करिए, रिजल्ट पे फोकस मत करिए, ठीक है। अगर आप पढ़ाई अच्छी करेंगे तो बेटा रिजल्ट डेफिनेटली अच्छा ही आएगा, ठीक है। तो इस चीज़ की टेंशन बिल्कुल मत करिए, अपनी हेल्थ का ख्याल रखिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और अपने काम में व्यस्त रहिए। Thank you so much. जय हिंद।